चलिए NIMCET के एक और टॉपर से मिलते हैं, सेजल से, जिनका ऑल इंडिया रैंक 60 है, जो कि रुड़की से हैं। और ऑल इंडिया रैंक 60 के लिए सेजल सबसे पहले तो बहुत सारी शुभकामनाएं, कॉन्ग्रेचुलेशन।
Thank you sir.
तो सेजल, आपने इतनी अच्छी रैंक अचीव की है और आपने क्योंकि फाइनल ईयर के बाद एक साल का ड्रॉप लिया और ड्रॉप के साथ आपने रैंक अचीव की, तो आपकी जो इंटायर सक्सेस जर्नी, पहले तो ग्रेजुएशन के समय क्या सोचते थे, फिर जब ड्रॉप लिया तो आपने कैसे डिसीजन बनाया और फिर पूरे साल आपने इंटायर पढ़ाई कैसे की, वो आपकी सक्सेस जर्नी मैं चाहूँगा बताओ आप।
हाँ जी। अ, सर मैंने ग्रेजुएशन में एक्चुअली बीएससी फिजिक्स ऑनर्स किया था, तो मैं अपनी स्ट्रीम एकदम फील्ड एकदम चेंज कर रही थी। तो इस चीज़ को सेटल इन करने के लिए मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थी। मैंने अपनी दीदी से भी बात करी थी, वो भी अभी एनआईटी इलाहाबाद से उन्होंने एमसीए करा, तो मैंने उनसे भी बात करी थी। तो फिर वो उस चीज़ को सेटल इन करने के लिए मैंने एक साल का ड्रॉप लिया था, क्योंकि मैंने पिछले साल भी दिया था। तो उसमें मेरी रैंक ऐसे अगर मतलब एक महीना दो महीना पढ़ के मेरी रैंक टू थाउजेंड कुछ में आ गई थी, पर उसमें कुछ एडमिशन नहीं मिलता है। तो इसीलिए एक साल का ड्रॉप लेना पड़ा था। जैसे कि मतलब एक तो स्ट्रीम भी एकदम चेंज कर रहे हैं, तो पढ़ाई भी नहीं हो पा रही थी ढंग से, तो इसी वजह से एक साल का ड्रॉप लेना पड़ा था। और फिर अ, मेरी दीदी ने ही आपका कांटेक्ट दिया था, तो मैंने उनसे, वो मेरी कजन दीदी थी तो उन्होंने मेरे को बताया था, तो फिर मैंने उन्हीं के थ्रू आपका ऐप ज्वाइन किया, ऑनलाइन कोचिंग वगैरह ज्वाइन करी थी। और फिर सर पढ़ने का तरीका तो एकदम सेम ही था, जैसे आप बोलते गए कि ये ये करना है वो करना है। बस एक चीज थी कि मैं काफी कंसिस्टेंट थी, क्योंकि मेरी बैचलर्स में वो कंसिस्टेंसी नहीं थी, तो उसमें मेरे को बहुत दिक्कत हुई थी। तो इसी वजह से मैंने उस चीज का ध्यान रखा। मैंने सारे ऑल सारे तो नहीं, पर नाइन्टी फाइव परसेंट टेस्ट तो आपके दिए ही थे, लास्ट वाले तो सारे दिए थे। एक जो बीच में स्टार्टिंग के छूट गए थे बस उनका उनका भी, भी थोड़ा सा गिल्ट रहता है, पर ठीक है कोई नहीं, अब तो हो गया।
बिल्कुल सही बात है सेजल।
बाकी
सबसे पहले तो आपकी चालीस चार डिजिट की रैंक थी 2000, उससे आप 60 रैंक, टू डिजिट रैंक पे पहुँचे और आपने टेस्ट भी प्रॉपर दिया, प्रॉपरली आपने पढ़ाई करी। और impetus में नॉर्मली बच्चे बच्चों के थ्रू ही जुड़ते हैं, क्योंकि ये impetus एक ऐसी जगह है जहाँ पर लगभग जो एमसीए में जाने वाला बच्चा नॉर्मली impetus से कहीं ना कहीं जुड़ा ही होता है।
हाँ जी सर।
तो अब कैसा लग रहा है आपको?
सर अच्छा लग रहा है, मैं भी खुश हूँ, मम्मी भी खुश है, सब लोग खुश हैं।
चलो अच्छी बात है। अच्छा सेजल, ये बताओ कि जब आपने ड्रॉप का डिसीजन ले लिया था तो इंटायर ईयर जब अपन ड्रॉप लेते हैं तो कई बार कहीं ना कहीं स्ट्रेस आता है या कई बार लगता है कि ड्रॉप लिया है क्या होगा क्या नहीं होगा, कुछ इस तरह के थॉट्स आपके मन में भी आए या कोई स्ट्रेस हुआ तो कैसे उसको आपने अपने आप से रिलीव किया?
हाँ जी। सर मतलब एक थॉट तो वो आता ही है कि अगर एक साल का ड्रॉप ले लिया फिर भी नहीं हुआ तो क्या करेंगे।
पर उस चीज को मैंने इतना ज्यादा उस चीज को इम्पोर्टेंस नहीं दी, एकदम ऐसे टाइम पे छोड़ दिया कि जो होगा देखा जाएगा, अभी पहले जो कर रहे हैं उस पर एकदम प्रॉपरली फोकस करते हैं, टेस्ट देते हैं, क्लास अटेंड करते हैं। और अ, सर मेरा शेड्यूल बहुत बिगड़ा हुआ था, तो मेरा शेड्यूल भी आपकी क्लासेस की वजह से काफी सुधर गया था, वरना मैं ऐसे रात को जगने वाली थी। पर वो सुबह की क्लासेस की वजह से सब सुधर गया था। मैंने अ, शाम की भी क्लासेस अटेंड करी थी, तो मेरे वो शाम का जो नैप वाला टाइम होता है ना, वो भी छूट गया था, तो काफी हेल्प मिली है सब चीज से।
बिल्कुल सही बात बोली सेजल। मैंने इसलिए ये क्वेश्चन पूछा कि कई बच्चे ड्रॉप लेके ये चिंता करते रहते हैं, ड्रॉप लिया क्या होगा, ड्रॉप लिया क्या होगा। पर आपने भी बोला जो होगा देखा जाएगा, अभी तो अपना मेहनत करते हैं, क्योंकि जब तक आप अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दोगे, चाहे ड्रॉप लो या ना लो या दो साल भी ले लो, जब तक आप हंड्रेड परसेंट नहीं दोगे रिजल्ट कैसे आएगा। और जो अभी आपने बोला, मैं सुबह क्लास रखता ही इसलिए हूँ, सुबह और शाम, इनफैक्ट इस बार दोपहर में भी रखी क्योंकि दो से चार पेपर था, तो मैंने दोपहर में भी पूरा कि आप लोग एनर्जेटिक रहें।
हाँ जी सर।
तो इस बार का टाइम टेबल ही ऐसा रखा कि सुबह भी टाइम पे बच्चा उठे, दोपहर में भी एंगेज रहे, शाम को भी एंगेज रहे, रात को भी टेस्ट दे। ये मेरा तरीका यही था कि बच्चे पूरी तरह एंगेज रहे, और अच्छा है कि आपका ये टाइम टेबल सुधर गया और अब आपको क्योंकि आदत पड़ गई तो अब एनआईटी में जाके आपको दिक्कत नहीं होगी।
हाँ जी सर, वो पूरा ड्रॉप एकदम सेटल इन होने के लिए था, तो उससे सब सुधर चुका है, ऑलमोस्ट सब सुधर ही चुका है।
गुड। तो आप सेजल ये बताओ, जो बच्चे ड्रॉप लेने से घबराते हैं या ड्रॉप लेते हैं जूनियर्स, और स्पेशली गर्ल्स कई बार ड्रॉप लेने से बचती हैं, डरती हैं, तो आपका उनके लिए क्या स्ट्रॉन्ग मैसेज होगा?
सर ऐसे स्ट्रॉन्ग मैसेज तो कुछ नहीं है, बस इतना है कि खुद में बिलीव रखो और जितना दे सकते हो उतना दो, हो जाएगा धीरे धीरे। कुछ लोगों को ज्यादा टाइम लग जाता है एक लेवल तक पहुँचने के लिए, कोई नहीं, अगर मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एकदम थर्ड ईयर के साथ पढ़ पढ़ के भी ए ऑल इंडिया रैंक वन आ जाती है, कोई नहीं, कुछ लोगों को ज्यादा टाइम लग जाता है, तो उसमें कोई दिक्कत की बात बात नहीं है।
बिल्कुल सही बात बोली सेजल। तो बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। अब आप अभी भोपाल आने ही वाले हो अवार्ड सेरेमनी के लिए, जब मिलेंगे आपके पेरेंट्स के साथ। अभी मम्मी है आपकी, मम्मी पापा?
सर एक्चुअली मैं नानी के घर पे हूँ ना, तो वो वहाँ पे अभी इन्वॉल्व हो रखे हैं।
कोई बात नहीं, ठीक है, चलो नानी मिलना चाहेंगी क्या?
<laughs> नहीं सर।
चलो बेटा, once again congratulation, all the best, thank you.